अगर आप ख़रीदना चाहते हैं एक ऐसा लेज़र प्रिंटर जो दस हज़ार रुपये की रेंज में आए और जिसमें ऑटो डुप्लेक्स प्रिंटिंग भी हो, तो ये वीडियो आपके लिए है। आज आपको बता रहे हैं brother printer के बारे में, जिसका मॉडल नंबर है H L B two zero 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 D. आप देख रहे हैं BestWale, यह मिलता है आपको शानदार कंपैरिजन, बेहतरीन रिव्यू। ऐसी वीडियोस पाते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आज बात कर रहे हैं brother printer के बारे में। ये जो लेज़र प्रिंटर है इसकी जो प्राइस है वो चेंज हो सकती है, इसलिए आप इसका लेटेस्ट प्राइस डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं, इसका रिव्यू पढ़ सकते हैं, बाय करना चाहें तो बाय भी कर सकते हैं। H L B two zero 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 D brother का लेज़र प्रिंटर, इसके फीचर्स के बारे में हम बात कर लेते हैं। इसका जो फीचर्स हैं हम देख लेते हैं। ब्रदर कंपनी के इस प्रिंटर में आपको सिर्फ प्रिंट ही निकाल सकते हैं, स्कैन वगैरह नहीं कर सकते हैं, only black and white print निकलेगा, ठीक है। और डुप्लेक्स प्रिंटिंग इसमें आपको मिलता है, ये काफ़ी शानदार फीचर है। प्राइस रेंज में देखें तो काफ़ी अच्छी बात है। डुप्लेक्स प्रिंटिंग क्या होता है, आप एक प्रिंट, जैसे आपको दो प्रिंट निकालना, दो पेजेस प्रिंट करना है आगे पीछे, तो आपको उसको खुद मोड़ना नहीं पड़ेगा। आप एक ही पेज में डुप्लेक्स प्रिंटिंग का ऑप्शन है उसके अंदर, जब उसे दे देंगे तो खुद ही वो दोनों तरफ प्रिंट करके आपको दे देगा। ये काफ़ी अच्छा फीचर है, इससे आपका टाइम बचेगा और काफ़ी कूल है। बात करते हैं डिस्प्ले की, जिसमें आपको एक एल ई डी डिस्प्ले मिलता है छोटा सा। और कनेक्टिविटी की बात करें तो इसमें आपको यू एस बी की कनेक्टिविटी मिलती है, वाईफाई वगैरह से कनेक्शन इसका नहीं होता है, ओनली यू एस बी। और इसमें आपको एक मिनट में चौंतीस पेज आप प्रिंट कर सकते हैं, इसकी स्पीड है एक मिनट में चौंतीस पेज। और पेज सपोर्ट की बात करें तो A four, A five, A six, legal और भी बहुत सारे तरीके के जो सपोर्ट होते हैं वो सभी इसमें नॉर्मली आपको मिल जाएगा। इसमें आपको जो ड्यूटी साइकिल है वो पंद्रह हज़ार पेजेस का है। ड्यूटी साइकिल क्या होता है कि आप एक महीने में कम से कम, मतलब रिकमेंडेड कि आप इतने प्रिंट कर सकते हैं, इससे ज़्यादा करेंगे तो फिर आपको दूसरा लेना चाहिए। मान लीजिए आप एक महीने में अगर आप पचास हज़ार प्रिंट करना चाहते हैं तो ये प्रिंटर आपके लिए नहीं है, कोई और प्रिंटर आप देखिए। लेकिन अगर आप पंद्रह हज़ार के अंदर अंदर में प्रिंट करना चाहते हैं एक महीने में, तो ये प्रिंटर आपके लिए बेस्ट है। अब देखते हैं इसका प्रिंट रेजोल्यूशन। आपको जो प्रिंट आता है उसका जो रेजोल्यूशन है वो बारह सौ इंटू बारह सौ डी पी आई का आपको मिलता है। और इसमें आपको जो पेज यील्ड है, यानी कि जो आपका एक बार आप जब कार्ट्रिज फिल करेंगे, इसको टोनर को रिफिल करेंगे, तो आप कंपनी के हिसाब से छब्बीस सौ पेजेस निकाल सकते हैं, दो हज़ार छह सौ पेजेस आप प्रिंट कर सकते हैं। इसमें आपको वारंटी एक साल की मिलती है। प्राइस जो है वो आपको साढ़े नौ हज़ार रुपये के आसपास का पड़ेगा। आपको ये प्रिंटर कैसा लगा, इसकी बेस्ट बाइंग लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहाँ जाकर इसका लेटेस्ट प्राइस चेक कर सकते हैं। अभी ये जितने का आ रहा है, हो सकता है बाद में प्राइस चेंज हो जाए, इसलिए इसलिए आप इसका लेटेस्ट प्राइस चेक कर सकते हैं। इसे बाय करना चाहें तो बाय भी कर सकते हैं। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइएगा, और इस प्रिंटर से रिलेटेड कोई डाउट हो तो आप पूछ सकते हैं। आपने हमें इतना वक्त दिया इसके लिए thank you. ऐसी वीडियोस पाते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.